बात कर लेते हैं देश में पैर पसार रहे करोना की देखे क्या महराश्ट्र में लॉकडाउन लगने वाला है क्या आज महराश्ट्र सरकार कोई बड़ा फैस्टा ले सकती है हम यह सवाल क्यों उठा रहे है यह आपको अगली रिपोर्ट के अंदर समझ में आएगा कोरोना की दूसरी लहर महराश्ट के शहर शहर में कहर महराश में पिछले 24 गंटों में 47,827 नए मामले सामे आए जबकि 202 लोगों की मौत हुई है पुने में 9,86 नए केस और 58 लोगों की मौत है जबकि मुंबई में पिछले 24 गंटों में 8,832 नए केस रजिस्टर रुए उद्वगी से जंधार गए। कोरोना के बड़ते मामलों को देखते हुए महाराश सरकार एक्शन में है। आज शाम चार बजे सीम उद्व ठाकरे अलगलग चेत्रों के विशिशग्यों के साथ बैठक करें। उद्व की ये बैठक ऐसे समय पर हो रही है जब पूरे महाराश में लॉगडाउन के लेकर चर्चाओं का बाजार गरब। कल उद्व ठाकरे ने भी प्रेस कॉन्फेंस कर इसकी संभावनाओं से इंकार नहीं किया। ज़र ही परिस्थिते अशिस रहे ली तर अपने ला परत एकड़ा लॉगडाउन करावा लागेल की काई अशिएक शक्यता मी बोलून दाखली होती। इस शक्यता आज़े ही पूर्णपणे टड़ ले ले नहीं है। वैसे महराश के कई लाखों में सरकार लॉगडाउन की तरफ कदम बढ़ा चुकी है। पूरे में एक हफ़ते के लिए शाम 6 बजे से सुबह 6 बजे तक लॉगडाउन लगा दिया गया है। नादेर में 25 मार्च से 4 अपरेल तक लॉगडाउन और नंदुर बार में 31 मार्च से 15 अपरेल तक लॉगडाउन लगा है। महराश में लॉगडाउन लगना चाहिए या नहीं इसको लेकर सियासत गर्म है। सरकार में शामिल NCP और विपक्षी पार्टी, बीजेपी फिर से लॉगडाउन के आईडिया के खिलाफ। लेकिन लॉगडाउन लगा देने से कही न कहीं राज सरकार हो या जनता हो उनको लेकि कहीं न कहीं उसको आपती है। महराश में लॉगडाउन लगाना है या नहीं इसका फैसला सरकार लेकिन लोगों को भी जिम्मेदारी समझनी होगी और सोशल डिसेंसिंग और मास के नियमों का पालन करना होगा। वैसे आपको बता दे हालाद सिर्फ महराश में ही नहीं पूरे देश में अच्छे नहीं है। कुरोना के मामले कई राज़ों में लगातार बढ़ते नज़र आ रहे हैं। देश में कुरोना की किलर रफ़तार थमने का नाम नहीं ले रही। महराश में हलात बेकाबू है तो देश की स्थिती भी डरावनी है। स्वास मंतराले के शुकरवार को जारी आंकडों के मताबिक पिछले 24 घंटे में 81,466 नए मामले सामने आए जिसमें 479 लोगों की मौत हो गए। देश के राजियों के हालात पर भी नज़र डालना सब्सरोगी है। यूपी में पिछले 24 घंटों में 2967 केस, एमपी में 2777, 36 गड़ में 4174, दिल्ली में 3594, पंजाब में 2903, गुजरात में 2640, जबकि दर्ख्षन के करनाटक में 4991, तमिलनाडू में 3290, और केरल में 2506 मामले दर्च किये गए। कोरोना के बढ़ते मामलों ने राज सरकारों की नीदें उडा दी। यूपी में योगी सरकार ने तो पहली से कक्षा आठ तक के स्कूल 11 अपराल तक बंद कर दिये हैं। कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच केंद्री कैबिनेट सची ने भी माराश समेट 11 राज्जों के मुखे सचीवों के साथ बैठे कर प्लानिंग बनाई। ABP News आपको रखे आगे